हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education। हमने सेक्स एजुकेशन सीरीज़ में vigora tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में एक वीडियो बनाया। आप लोगों ने वीडियो देखा, अप्रिशिएट किया, मैसेज किए, लेकिन बहुत सारे लोगों ने एक कॉमन क्वेश्चंस रखा कि क्या वो आ, जो vigora tablet है वो ले सकते हैं और वो कितना डोज लें और कितने समय में वो टैबलेट लें और वो कितनी हार्मफुल है। तो हमारा जो पिछला वीडियो था हमने उसके साइड इफ़ेक्ट और जो आ, उसके ख़तरे हैं स्वास्थ्य संबंधित उनके बारे में ही बात की थी। लेकिन उस वीडियो के बाद बहुत सारी क्वेरीज हैं और बहुत सारे लोग without a consultation of the doctor वो टैबलेट खाते हैं। इवन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल हेल्दी हैं और वो टैबलेट लेते हैं क्योंकि उनको लगता है साइकोलॉजिकली, मतलब उन्हें भावनात्मक रूप से ऐसी फीलिंग होती है कि वो कमज़ोर हैं, सेक्सुअली परफॉर्मेंस उनका वीक है और वो सपोर्ट के लिए वो टैबलेट लेते हैं। तो पहले मैं आपको एक क्लियर ये बात कर दूं कि vigora tablet लेना कोई सेक्सुअल वीकनेस या कोई सेक्सुअल यदि आपको कोई इरेक्शन प्रॉब्लम है या प्री मेंस्ट्रुअल कोई प्रॉब्लम है तो उसका कोई समाधान नहीं है, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। ये vigora tablet एक टेम्परेरी बूस्टअप हो सकता है, एक टेम्परेरी टॉनिक हो सकता है या एक सजेशन हो सकता है उस चीज़ को डील करने के लिए, लेकिन ये बहुत टेम्परेरी होता है। और vigora tablet लेने से किसी भी इंसान को वो फीलिंग नहीं आएगी जो नेचुरली जब आप सेक्स को अटेंड करते हो या सेक्सुअली इन्वॉल्व होते हो तब वो फीलिंग आती है। क्योंकि कहीं ना कहीं जब आप ये टैबलेट लेते हैं तो कुछ चीज़ें बदल जाती हैं। क्या चीज़ें बदलती हैं और क्या फिजियोलॉजी है vigora tablet की और vigora tablet क्या करती है आपकी बॉडी में जाके, उस पर हम थोड़ा सा बात करेंगे इस वीडियो में। तो जब आप vigora tablet लेते हैं तो आपके बॉडी में कुछ स्पेसिफिक पार्ट में आपका जो ब्लड का सप्लाई है, यानी जो ब्लड का फ्लो है वो बढ़ जाता है। लाइक आपका पेनिस हार्ड होगा और आपके पेनिस की जो मसल्स हैं, यानी पेनिस की तरफ जो वेन्स हैं, उधर आपका ब्लड फ्लो थोड़ा ज़्यादा होगा। उस ब्लड फ्लो के कारण आपको इरेक्शन आता है, आपका इरेक्शन का जो टाइम है वो बढ़ जाता है और आपकी जो पेनिस की मसल्स हैं वो हार्ड हो जाती हैं और आप थोड़ा सा सेक्स को प्रोलॉन्ग्ड कर पाते हैं। तो एक ये पार्ट है। दूसरा आपका मतलब दिल की तरफ, यानी जो आपकी दिल की तरफ जो ब्लड का फ्लो है वो आपका बढ़ जाएगा। तो कई बार आप दिल पर मतलब चेस्ट में हैवीनेस फील करते हैं, तो कार्डिक पंपिंग भी कई बार थोड़ी सी बढ़ जाती है, पल्स रेट बढ़ जाता है, एंजाइटी भी थोड़ी सी आपको होती है। उसके बाद आता है आपके नॉस्ट्रल्स रीजन में, यानी इस रीजन में आपका ब्लड का फ्लो बढ़ेगा। फिर आपका जो मैक्सिलरी रीजन है इस रीजन में ब्लड फ्लो बढ़ेगा और हेड की तरफ आपका ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, जिससे कि आपको सर दर्द होता है और विज़न जो है आपकी जो रेटिना की जो वेन्स हैं, मसल्स हैं, उधर भी आपका ब्लड फ्लो थोड़ा सा बढ़ेगा। तो कई बार देखा जाता है कि हेडेक होता है विजन जो है वो ब्लर हो जाता है, इवन कई बार चक्कर भी आ जाता है। और दूसरा, हम फोकस करने में कई बार डिफ़िकल्टी फील करते हैं। उसके बाद आपका, आपको नोज़ नेज़ल एरिया में जो आपका सेप्टम रीजन है, इस रीजन में आपको पेन हो सकता है, आपको इवन कफ एंड कोल्ड आ सकता है आफ्टर दैट, और सर दर्द आपका दो तीन दिन तक बना रह सकता है। तो ये चीज़ें होती हैं। लेकिन ये बात ठीक है कि vigora tablet को लोग एज ए erectile dysfunction मानकर यूज़ करते हैं। उनको ये लगता है कि उनके अंदर erectile dysfunction है और एक सेक्सुअल वीकनेस है और ये टैबलेट से वो इसको डील करते हैं। लेकिन इस टैबलेट का जो टेम्परेरी पार्ट है वो ये है कि इसका इफ़ेक्ट एक घंटे से और छः घंटे तक रहता है, यानी वन से टू आवर्स मैक्सिमम इफेक्ट होता है और उसके बाद मिनिमाइज होकर सिक्स आवर्स तक रहता है। लेकिन 72 आवर्स यानी थ्री डेज तक भी vigora tablet का इफेक्ट बॉडी में देखा जाता है। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई ये टैबलेट जो लोग लेते हैं तो वो कितने दिन में ले सकते हैं? थ्री डेज़ में एक बार टैबलेट ले सकते हैं। यदि आप वीकली लें तो ज़्यादा बेटर है, उससे आपको हेल्थ जो प्रॉब्लम्स हैं वो कम होंगी, कम आपको नुकसान होगा। दूसरी बात यह है कि without a consultation of the doctors ये टैबलेट ना लें, क्योंकि कई बार ये देखा जाता है, बहुत सारे लोगों ने क्वेरीज रखी कि मैं पहले एक टैबलेट खाता था, क्या मैं अब दो टैबलेट खा सकता हूँ? आंसर इज़ कंप्लीटली नो, आप दो टैबलेट नहीं ले सकते। vigora 50 मिलीग्राम से ज़्यादा टैबलेट रिकमेंडेड नहीं है। यदि आप ज़्यादा डोज लेते हैं तो उससे आपको ज़्यादा साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इवन स्ट्रोक तक आ सकता है। आ, दूसरी बात यह है कि यदि आप vigora tablet सेक्स परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए लेते हैं तो कुछ समय के बाद ये देखा जाएगा कि आपको एक टैबलेट लेने के साथ साथ आप उतना बेटर फील नहीं करेंगे। इरेक्शंस की जो डिग्री है, यानी पहले जितना इरेक्शन होता था, जितना टाइम आप सेक्स को प्रोलॉन्ग कर पाते थे, अब उसका ड्यूरेशन कम हो गया, यानी आपकी बॉडी उसके यूज टू हो जाती है, जस्ट लाइक ए अल्कोहल। जैसे आप दूसरा कोई भी नशा करते हैं तो आप जब नशा करते हैं तो स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा कम नशा करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद देखते हैं कि आपको वो पीक परफॉर्मेंस लाने के लिए, यानी पीक लेवल लाने के लिए आपको उसका अमाउंट बढ़ाना पड़ता है। तो वही vigora tablet के साथ होता है कि कुछ समय के बाद लोग फील करते हैं कि वो दो टैबलेट खा सकते हैं या हंड्रेड मिलीग्राम खा सकते हैं या फिर वो, वो मतलब डेली खा सकते हैं। तो ये सब बिल्कुल गलत है, लाइफ थ्रेडिंग है। इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है और उसके साइड इफ़ेक्ट को समझना बहुत ज़रूरी है, उससे बचना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ आपको क्लिनिकली कोई भी लॉस हो सकता है, इवन स्ट्रोक तक आ सकता है। तो आई पर्सनली रिकमेंड कि डॉक्टर के विदाउट कंसल्टेशन आप ये दवाई ना लें यदि आपको कुछ इस तरह की कोई प्रॉब्लम महसूस होती है, क्योंकि सेक्सुअल प्रॉब्लम के पीछे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। Erectile dysfunction तो एक रिफ्लेक्शन है और एक ही पार्ट है, बट उसके पीछे सेक्सुअल वीकनेस के पीछे और भी दूसरे बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं, तो पूरा देखना पड़ेगा कि उसके पीछे कौन सा रीज़न है।
इसमें आ, सबसे बड़ी चीज़ है कि आप डिपेंडेंट हो जाएंगे, दूसरा जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो आप कैरी करेंगे, फिर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं। पेन किलर के साथ ये नहीं ले सकते, ब्लड प्रेशर की मेडिसिन के साथ नहीं ले सकते, डायबिटीज़ की जो मेडिसिन पे वो लोग नहीं ले सकते, जिनको किडनी डिसीज है वो लोग नहीं ले सकते ये टैबलेट, जो लोग मोर देन सिक्सटी हैं वो भी ये टैबलेट नहीं खा सकते। और आपको कोई डिप्रेशन की, कोई एंजाइटी की, कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, आपको यदि कोई दवाई आप ले रहे हैं तो उसके साथ भी वियाग्रा tablet आप नहीं ले सकते, अदरवाइज़ आपको बहुत कॉम्प्लिकेशन। यदि आपको रेटिना का कोई प्रॉब्लम है, लाइक आइज़ का कोई डिसीज़ है, और आपको यदि मेडिसिन पे हैं आप, या फिर आपको स्पेक्स लगा हुआ है, या आपको एपिलेप्सी है, या फिर आपको माइग्रेन है, या फिर आपको कोई और इस तरह की प्रॉब्लम है, तो आप इस तरह की टैबलेट्स बिल्कुल ना लें और ये आपकी लाइफ के लिए घातक हो सकती है, लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है। इवन मूड डिसऑर्डर वाले लोग भी ये टैबलेट अवॉइड करें। यदि आपको कुछ प्रॉब्लम है और आपको यदि हमसे कुछ कंसल्ट करना है, यदि पूछना है, तो वीडियो पूरा देखें। वीडियो के एंड में आपको एक ऑनलाइन कंसल्टेशन या फिर पर्सनल कंसल्टेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो आप हमें व्हाट्सएप से मैसेज कर सकते हैं, या फिर आप अपने नियर बाय फिजिशियन या कोई भी सेक्सोलॉजिस्ट से आप मिलें या काउंसलर से मिलें। बट सेक्स के बारे में पहले पूरी जानकारी लें, पहले अपनी पूरी सेक्सुअल कंडीशंस को, हेल्थ कंडीशंस को आप समझें। यदि आपको erectile dysfunction है तो ऑफकोर्स ये टैबलेट आप ले सकते हैं, बट डोज लिमिटेड रखें और वीक में एक बार से ज़्यादा ना लें। Again I am repeating. Plus आपको यदि कोई कंसर्न है, कोई इस तरह का हेल्थ इशू है, तो आप बिल्कुल भी ये टैबलेट ना लें। वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आइकन बेल हिट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, मैसेज कमेंट्स करना ना भूलें। ये हमारे लिए एक मोटिवेशन होता है और इस मोटिवेशन से ही हम आगे वीडियो बना पाते हैं, आपको हेल्थ एजुकेशन दे पाते हैं। Then take care yourself, thank you very much.